आत्मकथ्य इस मॉड्यूल में आप सुनेंगे कविता आत्मकथ्य जिसके रचेता हैं जैशंकर प्रसाद मधुब गुन गुना कर कह जाता कौन कहानी यह अपने मुर्जा कर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी इस गंभीर अनन्त नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास यह लो करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास तब भी कहते हो कह डालू दुर्बलता अपनी बीती तुम सुनकर सुख पाओगे देखोगे यह गागर रीती किन तु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो मेरा रसले अपनी भरने वाले यह विडंबना अरी सरलते तेरी हसी उडाओं मैं भूले अपनी या प्रवंचना औरों की दिखलाओं मैं उजवल गाथा कैसे गाओं मधूर चांदनी रातों की अरे खिल खिला कर हसते होने वाली उन बातों की मिला कहां वह सुख जिसका मैं स्वपन देख कर जाग गया आलिंगन में आते आते मुस्क्या कर जो भाग गया जिसके अरून कपोलों की मतवाली सुन्दर चाया में अनुरागिनी उशा लेती थी निज सुहाग मधुमाया में उसकी स्मृती पाथे बनी है ठके पतिक की पंथा की सीवन को उधेर कर देखोगे क्यों मेरी कंथा की छोटे से जीवन की कैसे बड़ी कथाएं आज कहूं क्या यह अच्छा नहीं की औरों की सुनता मैं मौन रहूं सुनकर क्या तुम भला करोगे मेरी भोली आत्म कथा अभी समय भी नहीं, ठकी सोई है मेरी मौन व्यथा करते हैं